Hello and welcome to hope Tushant Yadav. We are doing Indian Economy full course and we are on Unit 2 Banking and Finance and this is lecture number 2. तो नोटबुक में नोट कीजिए, यूनिट 2 लेक्चर 2 लिखिए, उसके नीचे लिखिए बैंकिंग एंड फाइनेंस, उसके नीचे लिखिए money market. आइए शुरू करते हैं। तो पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि financial market दो टाइप के होते हैं, money market, कैपिटल मार्केट। जो कैपिटल मार्केट हम यूनिट 9 में पढ़ेंगे। देन financial market के टाइप पढ़े थे, money market को अनऑर्गेनाइज्ड और ऑर्गेनाइज्ड में कैसे बांटा गया है, उसके बाद ऑर्गेनाइज्ड को commercial bank, RRB, state cooperative, ये हमने देखे थे। RBI जो इनका बॉस होता है उनको देखा था। गवर्नर कौन है इस समय, श्री शक्तिकांत दास जी, उसके पहले गवर्नर कौन थे, ये सब हमने देखा है। डेप्यूटी गवर्नर कौन है इस समय, ये देखा था हमने। क्या फंक्शन है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, ये देखे थे हमने। मिनिमम रिजर्व सिस्टम क्या होता है, credit controllers क्या होते हैं, क्वांटिटेटिव मेथड, क्वालिटेटिव मेथड, ये हमें देखना है, पर हमें समझ में आ गया था कि क्रेडिट को कंट्रोल कौन करता है, RBI का फंक्शन है। लॉ ऑफ डिमांड पढ़ा था हमने, लॉ ऑफ सप्लाई पढ़ा था, interaction between demand and supply कि दोनों कहां पर मैच करते हैं, इक्विलिब्रियम पॉइंट के बारे में बात की थी। मनी की डिमांड किस पर्पस के लिए होती है, transaction purpose and speculative purpose के लिए। bonds क्या होते हैं, बॉन्ड प्राइस क्या होता है, बॉन्ड यील्ड क्या होता है, गवर्नमेंट bonds क्या होते हैं, कॉर्पोरेट bonds क्या होते हैं, ये सब हमने पढ़ा था। ट्रेजरी बिल्स क्या होते हैं, डेटेड, ये डेटेड है, E D A D A T D, dated government security. Financial market में money market शॉर्ट टर्म के लिए, capital market more comprehensive loan market होता है जो शेयर मार्केट। अब money market में हमने तीन तरह के money market पढ़े थे, overnight money market, notice money market and term money market. ये इनके डे के हिसाब से डिसाइड होता है, ठीक है, इतना हम पढ़ चुके हैं। तो आइए लेक्चर नंबर 2 की ओर बढ़ते हैं। थोड़ा बेस समझते हैं कि जो फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरी यानी बैंक है वो करता क्या है, बैंक की फंक्शनिंग होती कैसे। देखिए ये डिपॉजिटर हैं, जैसे हम लोग डिपॉजिटर हैं तो हम लोग क्या करेंगे, बैंक में डिपॉजिट करेंगे तो बैंक के पास कुछ पैसे आएंगे। बैंक क्या करेगा, जिनको लोन की जरूरत है बोरोवर्स, उनको क्या कर देगा, लोन एडवांस कर देगा। तो बैंक का काम क्या है, एक हाथ से पैसा लेना, दूसरे हाथ से उसको लोन में दे देना। लेकिन जो पैसा बैंक लेता है डिपॉजिट के रूप में, उसमें लो इंटरेस्ट रेट पे करता है इन्वेस्टर को, जो उसमें डिपॉजिटर है उसको, और जो जिसको वो लोन देता है उससे हाई इंटरेस्ट रेट लेता है। और इन दोनों के जो का बीच का गैप है उससे बैंक अपनी फंक्शनिंग चलाता है, लोगों को सैलरी देता है, अपना पूरा मेंटेनेंस एंड प्रॉफिट रखता है। गॉट इट और नॉट? तो बैंक का काम क्या है, इंटरमीडिएटरी है। क्यों? क्योंकि एक हाथ से पैसा लेना और दूसरे हाथ से देना इसका काम है। लेकिन अपना बीच में कैसे उसने मार्जिन रखा है, लो इंटरेस्ट पे करता है डिपॉजिटर को, हाई इंटरेस्ट लेता है जिसको लोन उसने दिया है। यहां पे समझते हैं कि जो डिपॉजिटर है, ये डिपॉजिट जो करता है वो कितने टाइप के हो सकते हैं। देखिए दो टाइप के डिपॉजिट हो सकते हैं। एक होता है डिमांड डिपॉजिट, डिमांड डिपॉजिट।
दूसरा होता है टाइम डिपॉजिट, या जिसे हम कहते हैं fixed deposit. Demand deposit means जैसे कि सेविंग अकाउंट है ना, जैसे कि करंट अकाउंट आपका, ये सब क्या है, डिमांड डिपॉजिट। डिमांड डिपॉजिट का मतलब कि आप बैंक से जिस दिन जिस वक्त आप डिमांड करेंगे कि आपका डिपॉजिट चाहिए, उस समय बैंक आपको मना नहीं करेगा, तुरंत आपका डिमांड डिपॉजिट निकाल कर दे देगा। ठीक है, इसे कहते हैं डिमांड डिपॉजिट। यानी डिपॉजिट तो कर रहे हैं लेकिन हम ऑन डिमांड हम ले सकते हैं। This is called demand deposit. Like जो आपके सेविंग अकाउंट में पैसे पड़े रहते हैं, आप जब चाहें तब ले लें। What is time deposit then? Bank कहता है कि एक फिक्स्ड टाइम पीरियड के लिए आपको ये पैसा हमने हमारे बैंक में रखना पड़ेगा, इससे हम आपको ज्यादा इंटरेस्ट रेट देंगे। जैसे कि फिक्स्ड डिपॉजिट होते हैं, एफडीज इसलिए बनवाते हैं क्योंकि इसमें इंटरेस्ट रेट बढ़िया मिलता है। क्यों? क्योंकि एक टाइम होता है, उस टाइम से पहले आप बैंक से निकाल नहीं सकते हैं, बैंक निकालेंगे तो पेनल्टी भी लगेगी। इस तरह के डिपॉजिट को बोलते हैं टाइम डिपॉजिट या फिक्स्ड डिपॉजिट। इतनी चीज समझ में आई या नहीं? Demand deposit and time deposit समझ आया या नहीं? एक कॉन्सेप्ट समझते हैं असेट एंड लाइबिलिटी का। असेट क्या है और लाइबिलिटी क्या है? जैसे बैंक ने डिपॉजिटर से डिपॉजिट लिए और किसी को दे दिए, तो लोन बोरोवर को लोन दे दिया। तो बैंक ने जब किसी से डिपॉजिट लिया तो बैंक की यह जिम्मेदारी है कि उस डिपॉजिट को वापस करे, यानी बैंक की ये लाइबिलिटी है। लाइबिलिटी मतलब उत्तरदायित्व है कि इस डिपॉजिट को इंटरेस्ट के साथ डिपॉजिटर को वापस करे। इसलिए बैंक जो लेता है वो क्या है, लाइबिलिटीज। लेकिन जो बैंक लोन देता है, क्योंकि अब वो बैंक का पैसा है, बैंक के पास आ गया वो डिपॉजिट्स, अब वो बैंक अपना पैसा समझकर किसी को लोन में दे रहा है, लोन में दे रहा है, पैसा उसका है, तो जिसको उसने दिया उसकी लाइबिलिटी है कि बैंक को वो पैसा वापस करे, क्योंकि वो बैंक का क्या है, असेट है। तो असेट मतलब जो खुद का हो और लाइबिलिटी मतलब जो किसी को पे करना हो। समझ रहे हैं इस बात को या नहीं? तो लोन क्या है बैंक का? लोन बैंक का असेट है। जब माँ बाप कमा कर हमको खाना खिलाते हैं, हमको पाल पोष के बड़ा करते हैं, तो माँ बाप के लिए, हमारे लिए माँ बाप क्या है, असेट हैं। लेकिन वही एक दिन माँ बाप लाइबिलिटी बन जाते हैं कुछ लोगों के लिए। लाइबिलिटी कैसे बन जाते हैं सर? क्योंकि जब वो कमाने नहीं लगते हैं, जब बच्चे कमाकर उन्हें खिलाते हैं तो उनको वो बोझ से लगने लगते हैं कि ये हमारी लाइबिलिटी, उत्तरदायित्व है कि हम ये काम करें, तो लाइबिलिटी की तरह उनको हमको लगने लगता है। फील आ रही कि नहीं आ रही? सब लोग ऐसा नहीं करते हैं, I don't agree with this, but example के लिए मैं समझा रहा हूं कि असेट क्या है। असेट ये वो है जो हमारा खुद का है, हमारा घर खुद का घर है तो वो असेट है हमारा। और अगर हमने किसी से रेंट पे लिया है वो घर, तो उसको हम पे करना पड़ेगा, वापस देना पड़ेगा कुछ ना कुछ, तो वो हमारी लाइबिलिटी है।
तो किसी से आपने पैसे लिए, बोरो किए, तो आपकी लाइबिलिटी है उसको वापस दें, लेकिन आपने किसी को लोन दिया तो वो आपका असेट है। समझ आई बात या नहीं आई? तो असेट क्या है, लाइबिलिटी आई, क्लियर है या नहीं? तो आप अपने देश के लिए, कंट्री के लिए असेट बनिए, लाइबिलिटी नहीं। क्या कहने का तात्पर्य है मेरा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो ये time deposit and demand deposit है, ये एक्चुअली बैंक की लाइबिलिटी है, क्योंकि उसको डिपॉजिटर को वापस करना है। तो डिपॉजिटर को वापस करना, तो ये इसको अगर दोनों को मिक्स कर लें तो डिमांड प्लस टाइम ये क्या है, लाइबिलिटी। इसका मतलब ये क्या है, डीटीएल है, demand time liability of the bank. तो डीटीएल समझ में आया कि नहीं आया? इसका एप्लीकेशन आगे है इसलिए मैं यहां पे समझा रहा हूं इसको। डीटीएल इज क्लियर और नॉट? डिमांड टाइम लाइबिलिटी, इसको डीटीएल क्यों कहा गया, लाइबिलिटी क्यों है? क्योंकि इसको वापस करना है बैंक को, किसको, डिपॉजिटर्स को। क्लियर और नॉट? Money market के इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में जानते हैं। ट्रेजरी बिल के आप बारे में जानते हैं। ट्रेजरी बिल क्या है? शॉर्ट टर्म जो लोन एक्सटेंड होता है, जो government securities होती हैं शॉर्ट टर्म के लिए, उन्हें बोलते हैं treasury bills. Less than one year के लिए होती है ना, तो टी बिल्स हम पढ़ चुके हैं पिछले उसमें। और क्या है Money Market के instruments? Call money market, repo, reverse repo, commercial paper, certificate of deposit, ये सब अभी अभी आगे देखते हैं। तो कॉल Money Market के बारे में पहुंचते हैं, ये हम पढ़ेंगे, ये आपको सब अपनी नोटबुक में नोट डाउन करना है, लेकिन पहले समझ लीजिए। मान लीजिए एक एरिया है, आपके घर के आसपास का जो एरिया है उसी को मान लीजिए, उसमें एक बैंक है एसबीआई, और एसबीआई की एक ब्रांच यहां पर है और एक ब्रांच किसी दूसरे एरिया में है, ठीक है। तो एसबीआई की दूसरी ब्रांच यहां पर है, लेकिन इसी एरिया में एक एचडीएफसी की भी ब्रांच है और यहां पर भी एचडीएफसी की ब्रांच है, ठीक है। एक साथ क्या हुआ, एक दिन बहुत ढेर सारे डिपॉजिटर एसबीआई में आ गए, बहुत ढेर सारे डिपॉजिटर कि हमारा जो हमने डिपॉजिट किया है वापस दीजिए। तो एसबीआई के पास केवल एक करोड़ रुपए कैश में पड़े थे और डिमांड थी तीन करोड़ रुपए की। तो एसबीआई को दो करोड़ रुपए का लोन चाहिए था। तो एसबीआई के पास दो ऑप्शन थे, क्योंकि इनको तीन करोड़ वापस करने हैं डिपॉजिटर को, मना तो कर नहीं सकते हैं, एक करोड़ है तो दो करोड़ और चाहिए। तो एसबीआई क्या करेगा, या तो अपनी ब्रांच से मंगा सकता है या तो बगल वाली दूसरे बैंक की ब्रांच से ले सकता है। तो किसमें कम टाइम लगेगा? बगल वाली ब्रांच से पैसे लेने में। लेकिन ये एचडीएफसी लोन अगर एसबीआई को देगा तो ऐसे तो दे नहीं देगा कि हाँ ले जाओ कल वापस कर देना, कोई बात नहीं, कोई इंटरेस्ट रेट नहीं चार्ज होगा, ऐसा तो होगा नहीं। कुछ ना कुछ इंटरेस्ट रेट तो चार्ज करेगा ही, उसको बोलते हैं इंटर बैंक ऑफर रेट। तो एसबीआई दो करोड़ रुपए एचडीएफसी से लेगा, एट कौन सा इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगा एचडीएफसी उस पर? इंटर बैंक ऑफर रेट। इसलिए इसको बोलते हैं कॉल money market. यानी एसबीआई क्या कहेगा? कॉल मनी करेगा, मनी को बुलाएगा, कॉल करेगा, हेलो मनी आ जाओ, <laughs> तो बगल वाली ब्रांच से कॉल करेगा, इसलिए इसको बोलते हैं कॉल money market. तो दोनों ऑप्शन है, एसबीआई अपनी ब्रांच से मंगा सकता है पर वो दूर है, इसलिए बगल वाली ब्रांच से लेता है, इसको बोलते हैं कॉल मनी। तो कॉल मनी को बोलते हैं कॉल लोन्स और कॉल बोरोइंग्स भी बोल सकते हैं। ये इंटर बैंक लोन मार्केट है। क्यों? क्योंकि बैंक आपस में क्या कर रहे हैं, लोन एक्सटेंड कर रहे हैं एक दूसरे को। There will be a market determined interest rate, जिसको हम क्या बोलते हैं, कॉल मनी इंटरेस्ट रेट, और इसी को हम बोल सकते हैं इंटर बैंक ऑफर रेट, जो कि मैंने आपको समझाया अभी। और इंटर बैंक जो ऑफर रेट होता है ये day to day liquidity position of the bank को रिफ्लेक्ट करता है कि कहां पर कितना लिक्विडिटी है बैंक में। लिक्विडिटी का मतलब होता है इन कैश, कैश में कितना रुपए है। तो अगर एसबीआई डिमांड कर रहा है किसी से लोन दूसरे बैंक की ब्रांच से, इसका मतलब उसकी लिक्विडिटी पोजीशन कम है ना, इसके बाद लिक्विड ज्यादा रुपए है नहीं, तो ये day to day liquidity position of the bank को रिफ्लेक्ट करता है inter bank offer rate. LIBOR क्या है sir? London inter bank offer rate. तो लंदन में, London is the deepest money market and most of the largest bank are in Europe and they interact to determine LIBOR. तो लिबोर होता है London inter bank offer rate, जो लंदन में सभी बैंक आपस में बैठकर ये इंटरेक्ट करके बताते हैं कि चलिए एक दूसरे से लोन कितने परसेंट, कितने इंटरेस्ट रेट पे लिया जाएगा, इसको बोलेंगे London inter, inter bank offer rate. अगर इंडिया में है तो उसको बोल देंगे मुंबई इंटर बैंक ऑफर रेट। तो मिबोर एंड लिबोर क्लियर है या नहीं? देखा जाए तो लिबोर जो होता है वो ग्लोबली लोवेस्ट इंटरेस्ट रेट है। और एक चीज याद रखिएगा, कॉल मनी जो है ये ट्रेडेबल नहीं है। तो जो आपको पेपर मिलेगा लोन का कि आपने एक दिन के लिए लोन दिया है, इतने इंटरेस्ट रेट पे, इंटर बैंक ऑफर रेट पे दिया है, इस पेपर को आप कहीं ले जाके ट्रेड नहीं कर सकते हैं जैसे आप बॉन्ड के साथ कर रहे थे। तो ये नॉट ट्रेडेबल है। और जितने भी इंस्ट्रूमेंट है सारे ट्रेडेबल हैं। और इंस्ट्रूमेंट कौन से हम देखेंगे, पहले कॉल money market के बारे में ये इंफॉर्मेशन अपनी कॉपी में, नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए। तो कॉल money market समझ में आया आपको? लिबोर मिबोर समझ में आए? पॉज करके नोट डाउन कर लीजिए, लिखना जरूरी है, जरूरी है, जरूरी है, जरूरी है। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट समझते हैं। ये सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट क्या है? देखिए, ये इशू किया जाता है बैंक्स के द्वारा to raise short term loan from public. तो अगर बैंक को पब्लिक से पैसे चाहिए तो वो ऐसा सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, ये भी पेपर की तरह है, तो बैंक क्या करेगा, लोगों को ये पेपर दे देगा, लोग बैंक को क्या कर देंगे, कैश दे देंगे। तो जब भी सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट लेकर वो लोग आएंगे बैंक के पास एक मैच्योरिटी पीरियड के बाद, तो बैंक उनको इंटरेस्ट के साथ पैसा वापस कर देगा। तो सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट क्या है कि आपने डिपॉजिट किया है बैंक के साथ, बैंक को शॉर्ट टर्म लोन दिया है आपने, तो ये पब्लिक से जब लोन लेता है बैंक शॉर्ट टर्म पे, उसे बोलते हैं सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट। दोस्त सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट जो होते हैं ये ट्रेडेबल इंस्ट्रूमेंट है, तो इनको जो पब्लिक है आपस में ट्रेड कर सकती है कि भाई मेरे पास इतना है तो उसमें किसी का नाम नहीं है, ये ट्रेडेबल इंस्ट्रूमेंट है, अगर वो किसी को देगा तो उसको बदले में उसको इतने रुपए मिल जाएंगे। तो ट्रेड कर सकते हैं, वो डिमांड एंड सप्लाई पे, अ, डिपेंड करेगा। फिक्स्ड डिपॉजिट जो होते हैं वो ट्रेडेबल नहीं होते हैं। तो आपने अगर किसी बैंक में एफडी बनवाई है तो ऐसा थोड़ी ना कि आप अपनी एफडी लेके किसी और को ट्रेड कर दें कि मेरी उस बैंक में इतने रुपए का एफडी है तो मुझे ये रख लो और पैसे मुझे दे दो, ऐसा नहीं हो सकता। तो फिक्स्ड डिपॉजिट जो होते हैं वो नॉन ट्रेडेबल हैं, बल्कि जो सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट हैं ये ट्रेडेबल इंस्ट्रूमेंट है। कमर्शियल पेपर्स ये क्या होते हैं? It is issued by the corporate sector. तो कॉर्पोरेट सेक्टर में हम कंपनीज को भी इंक्लूड करेंगे और बैंक को, to raise short term loan from public. Same चीज है सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट की तरह है, पर कमर्शियल पेपर थोड़ा सा मोर ब्रॉड है, इसने कंपनीज को भी इंक्लूड कर लिया है बैंक के साथ। तो कॉर्पोरेट सेक्टर पूरा इंक्लूड कर लिया है कंपनीज के साथ, बैंक के साथ कंपनीज को भी। तो अदर कंपनी जैसे रिलायंस भी चाहे तो पब्लिक से पैसा उठा सकती है कमर्शियल पेपर इशू करके। तो certificate of deposit, commercial paper, call money, T bills clear है या नहीं? इतनी चार चीजें क्लियर हैं या नहीं आपको? Repo rate, reverse repo rate आगे पढ़ेंगे, चिंता मत कीजिए। अब यहीं से शुरुआत करेंगे हम, जहां से हमने उस दिन पिछली क्लास में रोका था Credit controller से। तो हमने बताया था कि यहीं से आपका शुरुआत करेंगे, तो यहीं पर हम आके फिर आ गए हैं। यहां से शुरुआत करें तो क्या हमने बताया था आपको कि RBI का फंक्शन क्या है, क्रेडिट को कंट्रोल करना, ताकि वो monetary policy को इंप्लीमेंट कर सके। सर monetary policy क्या थी? monetary policy के दो ऑब्जेक्टिव थे कि maintain price stability, control inflation जिसे कहते हैं, और इन्फ्लेशन कंट्रोल करते समय वो ग्रोथ के ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखे रहे। तो इंप्लीमेंट करना है monetary policy, इसके लिए RBI क्या करता है, क्रेडिट को कंट्रोल करता है जो कमर्शियल बैंक लोगों को देते हैं। ये चीज समझ आ रही है नहीं आ रही? तो Credit controller का मतलब क्या है? तो ये हमने कैसे फिर दिमाग लगाया था, आप बताइए। हमने आपसे कहा था कि अगर बैंक, कमर्शियल बैंक जो है, सुनिएगा इस बात को, कैसे कंट्रोल करेगा RBI क्रेडिट को। कमर्शियल बैंक जो है वो बहुत ढेर सारा लोन दे रहे हैं लोगों को, तो लोगों के हाथ में पैसे बहुत ज्यादा होंगे। जब उनके पास हाथ में पैसे बहुत ज्यादा होंगे तो बहुत ज्यादा डिमांड करेंगे और सप्लाई उतनी ही है सर, तो डिमांड बहुत ज्यादा होगी, सप्लाई उतनी ही है, तो डिमांड ज्यादा है, सप्लाई उतनी है, तो क्या बढ़ेगा? उनके प्राइस बढ़ेंगे। प्राइस बढ़ेगा मतलब इन्फ्लेशन बढ़ेगा, और इन्फ्लेशन कंट्रोल करना किसका काम है? monetary policy किसकी है? RBI की। तो इन्फ्लेशन कैसे कंट्रोल करेगा? तो क्या कहेगा बैंकों से? RBI बैंकों से कहेगा कि आराम आराम से थोड़ा कम कम क्रेडिट एक्सटेंड कीजिए, इतना ढेर सारा रुपया मत दीजिए लोगों को। तो लोगों को रुपया कम दीजिए, तो क्या कहना चाह रहा है RBI कि क्रेडिट को कंट्रोल कीजिए कमर्शियल बैंक, ज्यादा क्रेडिट मत दीजिए, लोगों के हाथ में कम पैसे रहेंगे तो कम डिमांड करेंगे, कम डिमांड करेंगे तो इन्फ्लेशन धीरे धीरे नीचे आ जाएगा। और इसी चीज को उल्टा भी समझ सकते हैं आप, कैसे कि कोई भी डिमांड नहीं कर रहा इकोनॉमी में, इकोनॉमी में कोई भी डिमांड नहीं कर रहा, इन्फ्लेशन की जगह डिफ्लेशन हो गया है, डिफ्लेशन हो गया, लोग डिमांड क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि उनके हाथ में पैसे नहीं है। तो RBI क्या कहेगा बैंकों से कि अपने अपने जो क्रेडिट दे रहे हैं ना उसको और बढ़ाइए, खूब ढेर सारा लोन दीजिए लोगों को, खूब ढेर सारा लोन, लोन दीजिए। तो जब खूब ढेर सारा लोन देंगे तो लोगों के हाथ में खूब ढेर सारे पैसे होंगे, तो डिमांड करेंगे, तो इन्फ्लेशन की जगह प्राइस बढ़ने लगेंगे, तो इन्फ्लेशन की जगह डिफ्लेशन की जगह इन्फ्लेशन आने लगेगा। समझ रहे हैं या नहीं? तो monetary policy को इंप्लीमेंट करने के लिए क्रेडिट को कंट्रोल करना क्यों जरूरी है? क्योंकि इन्हीं इंस्ट्रूमेंट से RBI क्या करेगा, अपनी इन्फ्लेशन को कंट्रोल करेगा और monetary policy को इंप्लीमेंट करेगा। तो क्रेडिट कंट्रोल करने के दो तरीके हैं, पहला है क्वांटिटेटिव मेथड, दूसरा है क्वालिटेटिव मेथड। क्वांटिटेटिव मेथड मतलब कि जो भी कमर्शियल बैंक क्रेडिट एक्सटेंड करेंगे लोगों को, उनकी क्वांटिटी में चेंज करके RBI जो है क्रेडिट को कंट्रोल करेगा। और क्वालिटी में, क्वालिटेटिव मेथड की लोन्स की क्वालिटी को बैलेंस करके कंट्रोल करके RBI इन्फ्लेशन को कंट्रोल करेगा। तो क्वांटिटेटिव मेथड में क्या है? Bank rate, CRR, SLR, repo, reverse repo, marginal standing facility, liquid liquidity adjustment facility LAF, and qualitative method में क्या है? Rationing of credit, regulating loans for consumption purpose, variation in marginal requirement, moral suasion and direct action. ये सब हम पढ़ेंगे वन बाय वन। तो आज हम पढ़ेंगे क्वांटिटेटिव मेथड। शुरू करते हैं bank rate से। तैयार हैं आप लोग? Bank rate क्या है? तो bank rate क्या है पहले इसको लिख लीजिए नोटबुक में, नोट डाउन कीजिए। It is a rate of interest at which central bank of a country, it is a rate of interest at which central bank of a country provides refinancing and rediscounting facility to commercial bank. केवल इतना ही लिखिएगा अभी, ये चीज पहले मैं समझा दूं फिर आगे बढ़ेंगे। अगर आप केवल मोटा-मोटा समझना चाहें कि bank rate है क्या, तो किसी बैंक को, तो RBI क्या है, बैंकर टू बैंक है, ये हमने बताया था आपके RBI के फंक्शन में। RBI क्या है, बैंकर टू बैंक है।
देखिए, किसी भी बैंक को अगर लॉन्ग टर्म के लिए किसी लोन की जरूरत है, उनके पास लिक्विड नहीं है और उनके पास पैसे नहीं है, RBI से लोन लेना चाहते हैं, तो RBI as a banker to bank work करता है, उसका फंक्शन यही है। तो अगर एसबीआई गया और RBI से कहा कि हमको 300 करोड़ रुपए चाहिए, तो RBI लॉन्ग टर्म के लिए 10 साल के लिए चाहिए उसको, तो RBI क्या करेगा, कहेगा ठीक है 300 करोड़ रुपए इसको देगा और इससे कुछ इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगा कि जब वापस करना एसबीआई तो इंटरेस्ट रेट मिलाकर, इंटरेस्ट अमाउंट मिलाकर और प्रिंसिपल अमाउंट दोनों पे करना। इस इंटरेस्ट अमाउंट को बोलते हैं bank rate. ये है bank rate. तो जो RBI बैंकों को लोन देते समय जो इंटरेस्ट रेट चार्ज करता है उसे बोलते हैं bank rate, very generic terms में। तो बैंकों को अगर लॉन्ग टर्म्स के लिए लोन चाहिए तो RBI से bank rate पर लोन ले सकते हैं। लेकिन डेफिनेशन में सर हमने पढ़ा रीफाइनेंसिंग एंड रीडिस्काउंटिंग, ये क्या है ये समझते हैं। पहले फाइनेंसिंग समझते हैं। फाइनेंसिंग क्या है? मान लीजिए मेरी क्लास में अभी 100 स्टूडेंट्स हैं, ये मैं हूं और 100 स्टूडेंट्स हैं मेरी क्लास में, 100 है। मुझको 1000 रुपए की जरूरत है, 1000 रुपीज की मुझको नीड है। तो मैंने अपने सभी स्टूडेंट से कहा कि मुझको आप केवल दस-दस रुपए दे दीजिए तो मेरा 1000 रुपए हो जाएगा। तो सभी लोगों ने क्या किया, सभी बच्चों ने दस-दस रुपए मेरे पास डिपॉजिट कर दिए। तो ये कितने हो गए, 1000 रुपीज। कहने का मतलब ये क्या हुआ, ये जो प्रोसेस हुई अभी, इसका मतलब ये है कि आप लोगों ने मुझे क्या किया है, फाइनेंस किया है। तो I am, I am क्या कर रहे हैं, मैं, मैं क्या कर रहा हूं, मैं अपनी फाइनेंशियल जो नीड्स हैं वो आपके थ्रू पूरा कर रहा हूं। That means it is financing. क्या है ये, फाइनेंसिंग है। I am fulfilling my needs through financing. And finance कौन कर रहा है, आप लोग। इस प्रोसेस को बोलते हैं फाइनेंसिंग। इतना समझ में आया या नहीं? ठीक है। अगर ये फाइनेंसिंग है तो अब रीफाइनेंसिंग क्या है, या ऑब्लिक रीडिस्काउंटिंग हमें समझना है। मान लीजिए गवर्नमेंट को लोन चाहिए तो गवर्नमेंट क्या इशू करती है, bonds. तो उसमें लिखा होगा 100 crore rupees, ten percent interest rate and maturity period लिखा होगा 10 ईयर्स, एंड फाइनेंस सेक्रेटरी साहब एक आईएएस ऑफिसर जो होंगे वो साइन करेंगे यहां पर, है ना। ये बॉन्ड है, बॉन्ड पेपर। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, लोगों से पैसा उसे लेना है पब्लिक से, तो लोगों को ये बॉन्ड देगी, बॉन्ड यहां आएगा और लोग इसको कैश देंगे, और मैच्योरिटी पीरियड के बाद ये लोग अपने बॉन्ड वापस लेके गवर्नमेंट के पास जाएंगे और गवर्नमेंट उन्हें इंटरेस्ट के साथ उनका पैसा वापस करेगी। ठीक है, तो एक्चुअल जो स्टूडेंट्स ने मेरे साथ किया था, मुझे फाइनेंस किया था, ये पब्लिक ने गवर्नमेंट को क्या किया है, फाइनेंस किया है। तो bonds क्या हुए, अब ये पब्लिक के पास आ गए, तो बैंक लोगों ने क्या किया, गवर्नमेंट को फाइनेंस किया है। ठीक, समझ आया या नहीं समझ आया?
इतना क्लियर है? अब क्या हो सकता है सर, मान लीजिए गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट किसी से भी अपनी फाइनेंशियल नीड पूरी करा सकता है। bonds जो है वो RBI, RBI से कहेगा कि एसबीआई को दे दीजिए, तो RBI गवर्नमेंट का borrowing program संभालता है, मैंने बताया था फंक्शन है। तो ऐसा हुआ सर कि गवर्नमेंट ने एसबीआई से, एसबीआई को बॉन्ड दिया और एसबीआई ने गवर्नमेंट को लोन दिया, ठीक है, इतना क्लियर है। लेकिन जो बॉन्ड था वो था हंड्रेड करोड़ का, दस साल का मान लीजिए, और टेन परसेंट पे। क्योंकि दस साल बहुत लॉन्ग पीरियड है तो हो सकता है एसबीआई को जरूरत पड़ जाए तीन चार साल डाउन द लाइन RBI को, एसबीआई को जरूरत पड़ जाए, उसको फंड्स की रिक्वायरमेंट हो, तो एसबीआई क्या कर सकता है, यही चीज लेके RBI के पास जा सकता है। तो RBI से क्या कहेगा एसबीआई कि देखिए मेरे पास ये बॉन्ड है, आप ऐसा कीजिए कि आप मुझको फाइनेंस कर दीजिए, ये बॉन्ड अपने पास रख लीजिए और मुझको लोन एक्सटेंड कर दीजिए क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं है। और क्योंकि RBI बैंकर्स टू बैंक है तो वो क्या करेगा, बॉन्ड रख लेगा और एसबीआई को पैसे दे देगा। इसे क्या बोलेंगे सर, रीफाइनेंसिंग। क्यों बोलेंगे रीफाइनेंसिंग? क्योंकि उधर एक बार फाइनेंस हो चुका है इस बॉन्ड पे, दोबारा एसबीआई को जरूरत पड़ी लोन्स की, दोबारा इस बॉन्ड की वजह से एसबीआई, RBI ने एसबीआई को क्या किया, रीफाइनेंस किया। तो रीफाइनेंसिंग समझ में आई क्यों लिखा है? और जिस रेट पे रीफाइनेंसिंग करेगा वो, उसको बोलेंगे bank rate. क्लियर और नॉट? डिस्काउंटिंग क्या होता है? वाला डिस्काउंट नहीं है जो आपको कपड़ों पे मिलता है मॉल्स में। यहां पर डिस्काउंट क्या है, जब इस बॉन्ड की मैच्योरिटी पीरियड खत्म हो जाएगी, मान लीजिए हंड्रेड करोड़ का बॉन्ड है, टेन परसेंट इंटरेस्ट रेट है, दस साल की मैच्योरिटी है, तो जब दस साल बाद जाएंगे आप गवर्नमेंट के पास, तो गवर्नमेंट इस बॉन्ड को अपने पास रखेगा और आपको इंटरेस्ट के साथ पैसे वापस करेगा। इस प्रोसेस को बोलते हैं डिस्काउंटिंग। इस प्रोसेस को बोलते हैं डिस्काउंटिंग। लेकिन जो मैंने आपको बताया था कि एसबीआई के पास अगर यही पेपर है और वो RBI से लेने गया, तो RBI इस बॉन्ड का अगर वो क्या कर दे, पूरी तरह से इसको डिस्काउंट कर दे कि ठीक है मैं इसको पूरा पैसा आपको दे रहा हूं, तो इसको क्या बोलेंगे, रीडिस्काउंटिंग। तो refinancing and rediscounting are same, that's why oblique लगा है वहां पर, और रीडिस्काउंटिंग ऑब्लिक रीफाइनेंसिंग दोनों सेम है। तो रीफाइनेंसिंग करवाओ या उस बॉन्ड को डिस्काउंट करवाओ, बात एक ही है। लेकिन डिस्काउंटिंग रीडिस्काउंटिंग क्यों होंगी? क्योंकि डिस्काउंटिंग जो होती है मैच्योरिटी पीरियड में उसे बोलते हैं डिस्काउंटिंग।
इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे? रीडिस्काउंटिंग। क्लियर और नॉट? तो जिस रेट पर रीडिस्काउंटिंग होगी उसे बोलेंगे bank rate. ये चीज समझ आई या नहीं आई? तो मैंने क्या लिखा, it is the rate of interest at which the at which the central bank of a country provides refinancing oblique rediscounting facility to commercial bank, जो कि करंटली जो रेट है वो है 4.25%। लिख लीजिए, this rate at present is 4.25%। आगे इसको लिख लीजिए, पर अभी ये समझ नहीं आएगा, हम आपको धीरे धीरे समझाएंगे इसको। This rate has aligned to the MSF marginal standing facility rate and therefore changes automatically as and when the MSF rate changes, which changes when the policy repo rate changes. समझ आएगा, बाद में समझाऊंगा, MSF पे आएंगे जब तो ये समझेंगे। अब ये लास्ट लाइन लिख लीजिए, RBI increase the bank rate in the time of inflation and decrease in the time of deflation. ये हम समझते हैं। तो अगर जनरल टर्म में समझना हो कि bank rate क्या है, तो bank rate वो इंटरेस्ट रेट है जो RBI चार्ज करेगा बैंकों को लॉन्ग टर्म्स लोन देते समय। ठीक है, इतना समझ में आ गया आपको। अभी 4.25% है। ये हो गया Credit controller. तो bank rate एक इंस्ट्रूमेंट है क्रेडिट कंट्रोल करने का। ये कैसे क्रेडिट को कंट्रोल करेगा और उसके थ्रू इन्फ्लेशन को कैसे कंट्रोल किया जाएगा, ये समझते हैं। मान लीजिए अभी bank rate है 8%, अभी मान लीजिए 4%, 4.25% है, यहीं पर रहते हैं, 4.2% है, 25% है। तो RBI जो डोमेस्टिक बैंक्स हैं उनको सेंट्रल बैंक ने लोन दिया 4.25% में। तो डोमेस्टिक बैंक्स ने क्या किया, लोगों को लोन दे दिया 10.5% पे, तो बाकी का मार्जिन उनके पास रहेगा, उससे वो अपना फंक्शनिंग चलाएंगे, प्रॉफिट लेंगे, है ना। तो क्या हुआ, जब मान लीजिए कि सेंट्रल बैंक ने कम पे इंटरेस्ट रेट दिया तो आपने 10.5% इंटरेस्ट रेट पे लोन दिया लोगों को। अगर RBI ने ये इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया, 4.25 से 8% कर दिया bank rate, तो 8% पे अगर डोमेस्टिक बैंक को लोन मिलेगा तो आपको लगता है कि वो 10 पे देगा, वो 16% पे देगा और ज्यादा इंटरेस्ट रेट पे लोगों को देगा, क्योंकि उसको अपना मार्जिन तो बैलेंस करना है ना। कहने का मतलब यह है कि अगर RBI bank rate इंक्रीज कर दे तो जो डोमेस्टिक बैंक हैं उनको भी अपने लोन पे जो इंटरेस्ट रेट है उसको इंक्रीज करना पड़ेगा। तो अगर जो लोन 10.5% पे मिल रहा था अब वो 16% पे मिल रहा है, तो लोग क्या सोचेंगे कि अभी लोन लेने का सही समय नहीं है, जब लोन सही दाम पर सही इंटरेस्ट रेट पे मिलेंगे तब लेंगे। तो लोग, लोग कमर्शियल बैंक से डिमांड पैसों की कम करेंगे, तो लोगों के हाथ में पैसे कम आएंगे। जैसे ही लोगों के हाथ में पैसे कम आएंगे वो डिमांड कम करने लगेंगे और इन्फ्लेशन कम हो जाएगा।
तो क्रेडिट कैसे कंट्रोल किया? और उस RBI ने bank rate बढ़ा दिया। Bank rate बढ़ा दिया तो लोग खुद ही अब नहीं लेना चाहते कमर्शियल बैंक से, तो क्रेडिट जो कमर्शियल बैंक दे रहा था लोगों को वो कंट्रोल हो गया, और क्योंकि क्रेडिट कंट्रोल हो गया तो इन्फ्लेशन ऑटोमेटिकली कंट्रोल हो गया। गॉट इट और नॉट? तो bank rate समझ में आया? तो bank rate अगर बढ़ाएंगे तो क्या होगा सर? इन्फ्लेशन कम होगा। क्यों? क्योंकि लोग जो होंगे ज्यादा अब डिमांड नहीं करेंगे कमर्शियल बैंक से लोन की, क्योंकि वो बहुत हाई इंटरेस्ट रेट पे उनको वो लोन्स मिलेंगे। तो bank rate क्लियर है नहीं? अगर bank rate डिक्रीज करेंगे तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि bank rate डिक्रीज करेंगे तो क्रेडिट जो होगा, जो डोमेस्टिक बैंक होंगे वो इंटरेस्ट रेट कम चार्ज करेंगे लोगों को क्रेडिट देते समय, तो लोग ज्यादा मोटिवेटेड होंगे लोन लेने में, ज्यादा मोटिवेटेड होंगे तो ज्यादा हाथ में पैसे होंगे, ज्यादा हाथ में पैसे होंगे तो ज्यादा डिमांड करेंगे, तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा। अब ये डिपेंड करता है कि RBI को इन्फ्लेशन कम करना है या RBI को इन्फ्लेशन बढ़ाना है। तो सिचुएशन कैसी है, डिफ्लेशनरी सिचुएशन है या इन्फ्लेशनरी सिचुएशन, ये डिपेंड करेगा, उसी हिसाब से RBI bank rate के साथ छेड़छाड़ करेगा। क्लियर और नॉट? इतनी बात क्लियर है या नहीं? क्रेडिट के कंट्रोल के थ्रू RBI ने इन्फ्लेशन को, monetary policy को कैसे इंप्लीमेंट किया, इतना क्लियर है या नहीं? आगे बढ़े, cash reserve ratio, तो दूसरा क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट था। सर ये क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट क्यों है यार bank rate? क्योंकि क्वांटिटी में चेंज किया, समझ रहे हैं क्वांटिटेटिव मेथड क्यों है? क्योंकि 4.25% से bank rate बढ़ा के 8%, यानी कोई क्वांटिटी है, इसलिए क्वांटिटेटिव मेथड है। Cash reserve ratio ये क्या होता है, लिख लीजिए पहले। CRR is that ratio of average daily balance of net demand and time liability, NDTL जिसे हम बोलते हैं net demand time liability. CRR is that ratio of average daily balance of net demand and time liability which bank has to necessarily keep with the central bank, that is RBI, of the country in cash. ये क्या है हम समझते हैं, पहले लिख लीजिए। एक एग्जांपल लीजिए। <clears throat> आपके तीन दोस्त हैं, एक का नाम है राम, श्याम एंड घनश्याम। सब लोग मंथली सिक्सटी के सिक्सटी थाउजेंड रुपीज अर्न करते हैं सब लोग। लेकिन जो राम है वो सिक्सटी थाउजेंड में सिक्सटी थाउजेंड एक्सपेंडिचर भी कर देता है, यानी खर्च कर देता है, उसके पास नेट बैलेंस जो बचता है वो है जीरो रुपीज। लेकिन जो श्याम है वो सिक्सटी के में, अ, फिफ्टी सेवन के क्या करता है, खर्च कर देता है, उसके पास सेविंग बचती है थ्री के की। लेकिन जो ये घनश्याम है ये बहुत ही खर्चीला है, इसने सिक्सटी सिक्स के दूसरों से लोन लेकर भी इसने क्या किया, माइनस सिक्स के एक्सपेंडिचर कर दिया। आप बताइए इन तीनों में से कौन बेहतरीन है, कौन सबसे अच्छा है?
कमेंट बॉक्स में लिखिए राम, श्याम या घनश्याम। सर घनश्याम ना जिंदगी जी रहा है ना पूरी, वो पूरे मौज ले रहा है सर, लोन्स ले लेके खर्चे कर रहा है। अगर इकोनॉमिकली देखें तो सबसे अच्छा बेहतरीन कौन है? श्याम। क्यों? क्योंकि ये सेविंग कर रहा है थ्री के की। सेविंग करना इंपॉर्टेंट है। क्यों सेविंग क्यों इंपॉर्टेंट है? कोविड नाइनटीन जैसी सिचुएशन आ गई जहां पर आपकी जॉब ही चली गई, इंप्लॉयमेंट ही ठप हो गया, तो ऐसी सिचुएशन में सेविंग ही काम आएगी। तो सेविंग करना बहुत जरूरी है, सेव करते रहिए। तो श्याम बढ़िया है, है ना। अगर सेव नहीं किया तो इमरजेंसी सिचुएशन में आप मुश्किल में पड़ जाएंगे। इसी चीज को समझिए यहां पर। अगर बैंक के पास, ये बैंक है, इसके पास डिपॉजिट आ रहा थाउजेंड करोड़ का और इसी ने थाउजेंड करोड़ रुपए लोन एक्सटेंड कर दिया लोगों को, तो डिपॉजिट के रूप में हजार करोड़ रुपए आए और हजार करोड़ ही इसने लोन में दे दिया। तो अगर कोई डिपॉजिटर अपना पैसा मांगने आया डिमांड डिपॉजिट, तो क्या ये बैंक दे पाएगा? नहीं दे पाएगा। कोई इमरजेंसी सिचुएशन आ गई जिसमें बैंक के पास लिक्विड है ही नहीं, लिक्विडिटी है नहीं, क्योंकि उसने जितना आया था उतना ही उसने लोन में दे दिया। कुछ लोन वाले डिफॉल्ट कर गए, हजार करोड़ में नौ सौ करोड़ रुपए ही वापस आए। कुछ लोग डिफॉल्ट कर गए, उनके पास पैसे ही नहीं है देने के लिए। तो ऐसी सिचुएशन में बैंक, बैंक तो क्राइसिस में चला जाएगा, है ना। तो सर कहने का क्या मतलब है कि RBI क्या कहेगा बैंकों से? RBI बैंकों से कहेगा कि अगर आपके पास दस हजार रुपए आ रहा है तो आप ऐसा कीजिए, कुछ सर्टेन अमाउंट हमारे पास डिपॉजिट कर दीजिए। तो अगर अभी तीन परसेंट अगर cash reserve ratio है तो हजार का तीन परसेंट यानी तीन सौ रुपए हमारे पास आप एज अ डिपॉजिट रख दीजिए, तो इमरजेंसी सिचुएशन में हम काम आ जाएंगे आपके। तो RBI बैंकों से क्या कह रहा है कि इमरजेंसी सिचुएशन में आप ब्रेकडाउन ना हो जाए, कोलैप्स ना कर जाएं, इसलिए आप क्या कीजिए, आप सर्टेन अमाउंट हमारे पास एज अ डिपॉजिट रखिए, जब आपकी जरूरत होगी तो हम आपको यही निकाल कर दे देंगे। तो एज अ सिक्योरिटी रख रहा है। तो cash reserve ratio है क्या? तो बैलेंस नाइंटी सेवन थाउजेंड है, नाइंटी, नाइंटी सेवन हंड्रेड, माफ कीजिएगा नाइंटी सेवन हंड्रेड, इसको आप लोन में दीजिए, लेकिन कुछ सर्टेन अमाउंट हमारे पास डिपॉजिट कीजिए। इसे बोलेंगे कैश, क्योंकि ये चीज कैश में करनी पड़ती है। हर बैंक को कैश में डिपॉजिट करना पड़ता है थ्री परसेंट, जो अभी चल रहा है CRR वो है तीन परसेंट। तो कैश में तीन सौ रुपए RBI के पास डिपॉजिट करने होंगे, तो इसे बोलते हैं cash reserve ratio. नॉर्मली समझ आया या नहीं समझ आया? लेकिन हमने आपको क्या बताया, It is the ratio of average daily balance of net demand time liability of a bank has to necessarily keep with the central bank of RBI, central bank that is RBI in country in cash. लेकिन ये एनडीटीएल क्या है, नेट डिमांड टाइम लायबिलिटी क्या है, इसको समझ लेते हैं। तो डीटीएल तो आपको पता है, डीटीएल क्या है, डिमांड एंड टाइम लायबिलिटी। वो क्या है, डिपॉजिटर जो डिमांड डिपॉजिट करता है और टाइम डिपॉजिट करता है वो लायबिलिटी है, इसलिए डीटीएल है। लेकिन एनडीटीएल क्या है सर? एनडीटीएल है डीटीएल माइनस जो डिपॉजिट एक बैंक दूसरे बैंक के साथ रखता है, यानी ए बैंक बी बैंक के साथ रखता है, उसको माइनस कर दीजिए। क्यों? एग्जाम्पल लीजिए, एग्जाम्पल एचडीएफसी के पास मान लीजिए बहुत ढेर सारे पैसे आए और वो उतने का लोन नहीं दे पा रहा है, तो वो क्या चाहता है, उतने का लोन तो वो दे नहीं पा रहा, तो उससे वो कमा तो सकता नहीं, कमा नहीं पा रहा है, लेकिन क्या करना पड़ेगा उसको, उस पर डिपॉजिटर को तो इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा ना। तो जो यहाँ पे डिपॉजिट किए होंगे उनको तो इंटरेस्ट रेट पे करना है, लेकिन क्योंकि ये लोन किसी को दे ही नहीं पा रहा है, क्योंकि इसके पास इतनी डिमांड ही नहीं है लोन की, तो वो पैसा एज इट इज पड़ा रहेगा एचडीएफसी के पास, लेकिन एचडीएफसी को तो अपना इंटरेस्ट रेट चार्ज करके उसको डिपॉजिटर को तो देना पड़ेगा, तो एचडीएफसी यहाँ पर बहुत घाटे में आ जाएगा। तो एचडीएफसी क्या करेगा, एसबीआई के साथ अपना एक फिक्स्ड अकाउंट खुलवा सकता है, फिक्स्ड डिपॉजिट कर सकता है। अपना जितना भी अमाउंट है, जैसे मान लीजिए हजार करोड़ रुपए डिपॉजिटर ने जमा किए, उसमें से सात, अ, तीन परसेंट निकालिए तो तीन सौ रुपए तो CRR का चला गया, थ्री हंड्रेड रुपीज CRR का, बचा नाइन्टी सेवन, टेन थाउजेंड कर लीजिए, बचा ninety seven hundred, nine thousand seven hundred rupees. इस नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज में केवल वो लोन जो एक्सटेंड कर पाया है वो सेवेंटी सेवन हंड्रेड का, यानी सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का लोन एक्सटेंड कर पाया। उसके पास अभी भी दो हजार रुपए पड़े हुए हैं, लेकिन इन दो हजार रुपए पर इंटरेस्ट रेट तो डिपॉजिटर को देना ही पड़ेगा। तो एचडीएफसी क्या करेगा, इस दो हजार रुपए को एसबीआई को दे देगा एज अ एफडी। तो एक अकाउंट अपना एसबीआई में रहेगा एचडीएफसी का, जिसमें वो दो हजार रुपए पे कर देगा। तो डिपॉजिट क्या है एचडीएफसी का, एसबीआई में डिपॉजिट हो जाएगा। ये माइनस क्यों किया हमने? माइनस इसलिए किया क्योंकि CRR में, CRR में एचडीएफसी ने अपना पार्ट तो दे दिया है, लेकिन एसबीआई से डिपॉजिट हुआ है, तो अगर इसने इधर भी डिपॉजिट में दे दिया होता तो एसबीआई को उधर भी डिपॉजिट में देना है, तो दो बार डिपॉजिट काउंट हो जाएंगे। समझ रहे हैं नहीं समझ रहे इस बात को? नहीं समझ रहे, फिर से समझते हैं, कोई बात नहीं। देखिए एचडीएफसी बैंक है, तो इसके पास डिपॉजिटर ने टेन थाउजेंड रुपीज क्या करा है, जमा करा है, तो डिपॉजिट है इसके पास टेन थाउजेंड रुपीज, लेकिन इसने लोन एक्सटेंड किया कितने रुपए का, नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का। अभी मान लीजिए नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज का इसने लोन एक्सटेंड किया और तीन सौ रुपए का इसने डिपॉजिट कर दिया एसबीआई के साथ। तो एक्चुअल में सर क्या हुआ, एचडीएफसी को केवल नाइन्टी सेवन थाउजेंड रुपीज पर ही क्या देना पड़ेगा, CRR थ्री परसेंट। इन तीन सौ पर नहीं देना पड़ेगा। क्यों? अगर उसने अभी हजार रुपए का अगर CRR दे दिया तो ये डिपॉजिट जो एसबीआई के पास तीन सौ रुपए आएंगे तो तीन सौ रुपए का एसबीआई फिर से उसको CRR तीन परसेंट देगा RBI को, यानी ये तीन सौ रुपए को दो बार CRR के रूप में RBI रखेगा, तो डबल काउंटिंग की मिस्टेक हो जाएगी।
ठीक है, जैसे कि जीडीपी में हमने देखा था जो इंटरमीडिएट गुड थे उनको हमको हटाना था क्योंकि उनको डबल काउंटिंग, बार बार डबल काउंटिंग हो जाएगी तो जीडीपी बहुत ज्यादा आ जा रही थी। ऐसे ही सर एचडीएफसी के केस में या CRR के केस में जो ये एनडीटीएल क्यों है, नेट डिमांड टाइम लायबिलिटी क्यों है, इस डिमांड टाइम लायबिलिटी जितनी भी आ रही दस हजार में वो माइनस कीजिए। जैसे कि एफडी जो एक बैंक ने डिपॉजिट किया है दूसरे बैंक के साथ, वो सारे माइनस कर दीजिए, तब जो आए तब उसका तीन परसेंट आप एज अ CRR RBI में रख दीजिए। ये एफडी माइनस क्यों हुआ, क्यों समझ आ रहा है ना, क्योंकि अगर पूरे दस हजार का अगर आप देते तो उसमें तीन सौ इंक्लूड होता, एक बार CRR भी दे चुके होते और फिर तीन सौ रुपए आपने एसबीआई के साथ डिपॉजिट किया तो उस पर भी फिर एसबीआई भी डिपॉजिट देता, CRR देता तीन परसेंट, तो तीन सौ रुपए का दो बार तीन तीन परसेंट चला जाता तो वो डबल काउंटिंग हो जाती। तो ऐसा नहीं करना है, इसलिए हमने नेट निकाला, net demand time liability. Net demand time liability का मतलब कि जितनी भी आपके पास डिमांड टाइम लायबिलिटी है उसमें आप वो माइनस कर दीजिए जो आप दूसरों बैंक के साथ क्या कर रहे हैं, डिपॉजिट कर रहे हैं। समझ आया नहीं आया? तो cash reserve ratio क्या है, एनडीटीएल का तीन परसेंट आप क्या कीजिए, RBI के पास डिपॉजिट कर दीजिए कैश में। This is nothing but cash reserve ratio. Clear और नॉट? एनडीटीएल समझ आया या नहीं आया? कंफ्यूज तो नहीं हुए? अगर हुए तो हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, हम फिर से समझाएंगे अगली क्लास में। बिल्कुल आइए समझते हैं SLR, statutory liquidity ratio. हाँ, ये तो आपने समझा ही नहीं कि CRR credit controller है, क्वांटिटेटिव मेथड है, तो CRR कैसे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करेगा, तो RBI कैसे क्रेडिट को कंट्रोल करेगा CRR के थ्रू। समझिए इस बात को। मान लीजिए अभी तीन परसेंट है CRR, है ना, इसको रब कर लेते हैं। CRR तीन परसेंट है तो अभी तीन सौ रुपए डिपॉजिट करने पड़ रहे हैं RBI के पास बैंकों को। लेकिन मान लीजिए CRR RBI ने बढ़ाकर तीस परसेंट कर दिया, थर्टी परसेंट कर दिया, तो अब तीन हजार रुपए एज अ डिपॉजिट करना पड़ेगा हर बैंक को RBI के पास। तो जब तीन हजार रुपए डिपॉजिट करेगा तो उसके पास कितने रुपए बचेंगे, सात हजार रुपए। सर पहले नौ हजार सात सौ रुपए बच रहे थे लोन एक्सटेंड करने के लिए, अब केवल सात हजार रुपए बच रहे हैं लोन एक्सटेंड करने के लिए। माफ कीजिएगा, अब केवल सात हजार रुपए बच रहे हैं लोन एक्सटेंड करने के लिए। तो पहले नौ हजार सात सौ का लोन दे रहा था तो लोगों के हाथ में ज्यादा पैसे आ रहे थे, तो लोग ज्यादा डिमांड कर रहे थे, तो इन्फ्लेशन बढ़ रहा था। तो RBI ने क्या किया, CRR बढ़ा दिया, CRR बढ़ा के तीन से तीस परसेंट कर दिया। तो अब बैंकों के पास केवल सात हजार रुपए एक्सटेंड करने के लिए लोन, तो लोन कम दे पाएंगे बैंक। जब लोन कम दे पाएंगे बैंक तो लोगों के हाथ में कम पैसे होंगे, तो डिमांड कम पड़ेंगे, इन्फ्लेशन कम हो जाएगा।
एंड वाइस वर्सा। तो CRR बढ़ाएंगे तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगा, bank rate बढ़ाएंगे तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगा। तो ये क्वांटिटेटिव मेथड है या नहीं? CRR जो बैंक को, कमर्शियल बैंक के द्वारा क्रेडिट दिया जा रहा है उसको कंट्रोल कर रहा है या नहीं कर रहा है RBI? कैसे? इन क्वांटिटेटिव टूल से। इसके पास टूल्स है, CRR बढ़ा देगा और कहेगा कि आप देख लो, तो बैंकों को कम देना ही पड़ेगा क्योंकि उसके हाथ में पैसे ही कम रहेंगे, बाकी तो RBI के पास जमा हो जाएंगे। SLR पे आते हैं। It is the ratio of NDTL of the bank in India which bank has to maintain with itself at any given point of time in the form of liquid asset. Liquid asset का मतलब होता है कैश, गोल्ड और गवर्नमेंट सिक्योरिटी। ये लिख लीजिए पहले, फिर मैं समझाता हूं। नोट डाउन कर लीजिए, पॉज करके नोट डाउन कर लीजिए। देखिए SLR क्या है, तो मैंने आपको नेट डिमांड टाइम लायबिलिटी बताया। तो मान लीजिए सौ रुपए की नेट डिमांड टाइम लायबिलिटी है, तो इसका तीन परसेंट तो आपने रख दिया किसके पास, तीन रुपए RBI के पास। अब क्या कीजिए, RBI ये कह रहा है कि ठीक है आपने तीन परसेंट मेरे पास रख दिया, अब ऐसा कीजिए आप इस सौ रुपए का एटीन परसेंट यानी अठारह रुपए आप अपने पास रखिए, लेकिन तीन चीजों में रखिए। लिक्विड एसेट में, जैसे कि कैश में रख सकते हैं आप, गोल्ड में रख सकते हैं आप, या गवर्नमेंट सिक्योरिटी में रख सकते हैं। तो SLR क्या है, CRR क्या है, RBI के पास आपको डिपॉजिट करना है कैश में, लेकिन SLR क्या है, बैंक को अपने पास रखना है उतना परसेंट जितना वो बोल रहा है, SLR जितना है उतना अमाउंट बैंक को अपने पास रखना है, लेकिन लिक्विड में रखना है। लिक्विड का मतलब या तो कैश में रख लो, या तो गोल्ड में रख लो, या तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी में रख लो। ये एग्जांपल देखिए आप, SLR मान लीजिए एटीन परसेंट है, तो दस हजार रुपए एनडीटीएल आया, नेट डिमांड टाइम लायबिलिटी आई, उसने अठारह परसेंट यानी अठारह सौ रुपए हर एक बैंक को तीन चीजों में रखना है, या तो गोल्ड में रखिए, या तो कैश में रखिए, या तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी में रखिए। और मैं आपसे सवाल ये पूछना चाहूंगा कि अगर बैंक किस में रखे तो बैंक को फायदा है, गोल्ड में रखे, कैश में रखे या जी सेक में रखे? देखिए गोल्ड के प्राइस तो फ्लक्चुएट होते रहते हैं, कैश में रखेंगे तो कोई इंटरेस्ट आएगा नहीं क्योंकि बैंक के पास कैश पड़ा हुआ उसका कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, लेकिन डिपॉजिटर को इंटरेस्ट जरूर देना है तो बैंक का घाटा हो जाएगा। तो कितना अच्छा इंस्ट्रूमेंट होगा अगर वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में रखे, तो ये गवर्नमेंट के लिए भी अच्छा है। SLR अगर होगा तो बैंकों की नेसेसिटी है कि जी से खरीदें और उसमें जितना परसेंटेज है वो उनको इंटरेस्ट रेट मिलता रहेगा, जिससे वो इंटरेस्ट भी डिपॉजिटर्स को भी इंटरेस्ट दे पाएंगे और अपना भी संभाल पाएंगे। तो अच्छा इंस्ट्रूमेंट क्या है, जी सेक। तो अगर अठारह परसेंट आपके पास SLR है यानी अठारह सौ रुपए अगर आपको रखने हैं तो जी सेक में ज्यादा रुपए रखिए, कैश में भी रखिए, गोल्ड में भी रखिए, लेकिन जी सेक अच्छा इंस्ट्रूमेंट है। क्यों? क्योंकि ये रिटर्न भी देगा, करेक्ट और नॉट।
इसीलिए लिखा है NDTL of a bank in India which bank has to maintain with itself, अपने साथ रखना पड़ता है, कैसे? Cash, gold and government securities. और अभी ये 18% है, ये एग्जांपल हमने लिया है। और ये purpose of maintaining this ratio क्या है, is that on the one hand it enables the government to borrow from the banking system, वरना बैंकों को लोन क्यों, गवर्नमेंट को लोन क्यों देगा बैंक? गवर्नमेंट अगर 6% देगी बॉन्ड पे, 7% दे देगी, लेकिन अगर वो लोगों को एक्सटेंड करेगी बॉन्ड, लोगों को एक्सटेंड करेगा बैंक लोन, तो उसको 10% मिलेगा, 11% मिलेगा। तो बैंक चाहेगा कि हम लोगों को एक्सटेंड करें 10-11% में, लेकिन 6-7% में हम गवर्नमेंट को क्यों दें लोन? लेकिन अब तो SLR में आपको रखना ही पड़ेगा, या तो आप कैश से जीरो इंटरेस्ट रेट कमाइए या तो गोल्ड से फ्लक्चुएटिंग प्राइस रहेगा। तो आप क्या कीजिए, आपको जी सेक में इन्वेस्ट कीजिए, 6-7% तो कम से कम मिलेगा ना बैंकों को। तो बैंक ये सोच रहा है कि अठारह सौ रुपए अगर रखने ही हैं तो चलो मैं ज्यादातर गवर्नमेंट सिक्योरिटी में रख सकता हूं, क्योंकि उसका लोन तो लोगों को दे नहीं सकते, समझ रहे हैं ना। तो on one hand it enables the government to borrow from the banking system and on the other hand to have enough cash to run their daily operation. तो डेली का ऑपरेशन रन करने के लिए लिक्विडिटी रहे बैंकों के पास, इसके लिए भी SLR बहुत जरूरी है। तो कहने का मतलब दो चीजें हो गई अब, दो चीजें ये हो गई कि CRR तीन रुपए तो बैंकों को देना पड़ता है RBI को, और 18% यानी अठारह रुपए, सौ रुपए अगर देखें तो उसको अपने पास मेंटेन करना पड़ता है, यानी अठारह तीन हो गए इक्कीस रुपए। इक्कीस रुपए के बाद जितने रुपए बचे, कितने बचे? Seventy nine rupees. Seventy nine rupees का लोन एक्सटेंड कर सकता है बैंक। तो SLR हटा दीजिए, CRR हटा दीजिए, तो सेवेंटी नाइन रुपीज बचेंगे बैंक के पास, क्योंकि बाकी अठारह रुपए तो दे ही नहीं सकते और तीन रुपए तो RBI के पास डिपॉजिट है, अठारह रुपए बैंकों को अपने पास रखना है, तो बचे सेवेंटी नाइन रुपीज, वही लोन दे सकते हैं, उसी में वो प्रॉफिट कमा सकते हैं दस ग्यारह परसेंट जितना भी लाए। SLR क्यों क्वांटिटेटिव टूल है, कैसे ये इन्फ्लेशन को कंट्रोल करेगा RBI SLR के थ्रू, ये समझते हैं। तो मान लीजिए SLR अभी अठारह परसेंट है, तो अठारह सौ रुपए बैंकों को अपने पास रखना पड़ रहा है और इकॉनमी में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, तो इकोनॉमी में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है तो प्राइसेस बढ़ रहे हैं, तो प्राइसेस को कंट्रोल करना है। तो RBI का क्या कर दे, अठारह से चालीस परसेंट कर दे SLR. एग्जाम्पल है फोर्टी परसेंट SLR कर देगा तो ज्यादा रुपए, चार हजार रुपए बैंकों को अपने पास कैश, गोल्ड या जीसेक में रखना पड़ेगा, यानी बचे हुए का ही गवर-, कमर्शियल बैंक लोन दे सकती है। यानी अब लोन देने के लिए रुपए का अमाउंट कम रहेगा, कम अमाउंट रहेगा तो लोगों को वो कम दे पाएगा, लोग कम डिमांड करेंगे तो प्राइस ऑटोमेटिकली कम हो जाएंगे, इन्फ्लेशन डिक्रीज हो जाएगा। तो SLR को बढ़ाएंगे तो इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाएगा। तो ये टूल हुआ कि नहीं हुआ? क्वांटिटेटिव क्यों हुआ? क्योंकि इसकी क्वांटिटी में चेंज कर रहे हैं।
Got it और नॉट? ठीक है, आप समझते हैं repo rate and reverse repo rate. देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको जरूर समझिएगा। एक बार पहले लिख लीजिए Repo क्या है और Reverse Repo क्या है। Repo are the essential और short term auction exercise conducted by the RBI in India since 1992 with so as to even out the short term fluctuation in the money market. समझते हैं इस बात को, Repo क्या है और Reverse Repo क्या है। सब डायग्राम लाए हैं आपके लिए। Repo rate क्या है, जो मैंने आपको चीज समझाई थी वहां पर, एक, अ, मेरे को ब्लैंक पेपर लेने दीजिए फिर मैं समझाता हूं। देखिए मान लीजिए SBI commercial bank, RBI boss, HDFC है, कई बैंक हैं, आईसीआईसीआई बैंक है। बैंकों के पास लिक्विडिटी कम है, बैंकों को लोन चाहिए, शॉर्ट टर्म पे लोन चाहिए। तो लॉन्ग टर्म पे अगर लोन चाहिए तो क्या था, bank rate पे लोन ले सकती है RBI से। लेकिन अगर एसबीआई को किसी दिन लोन की जरूरत पड़ी और उसको लोन चाहिए तो वो RBI के पास जा सकता है, क्योंकि RBI बैंकर टू बैंक है, और एसबीआई के पास government securities पड़ी हुई हैं। तो एसबीआई RBI के पास जाएगा और RBI से कहेगा मुझे 7, 14, 28, 56 इन दिन में से कोई भी देश, यानी शॉर्ट टर्म के लिए, कहने का मतलब 7 दिन, 14 दिन, 28 दिन, 56 देश, कोई भी देश के लिए, तो एसबीआई RBI के पास जाएगा और कहेगा कि मुझे इतना अमाउंट रुपीस जो है लोन के रूप में आपसे चाहिए और मैं आपसे वादा करता हूं कि ये जो गवर्नमेंट बॉन्ड मैं आपके पास रख रहा हूं इसको मैं मैच्योरिटी पीरियड के बाद, यानी जितने दिन का मैंने लोन लिया है उसके बाद मैं इस बॉन्ड को हायर प्राइस पे क्या करूंगा, रीपर्चेज कर लूंगा। तो क्या हो रहा है यहां पर, यहां पर क्या हो रहा है, जो एसबीआई है, RBI, RBI से लोन चाहिए एसबीआई को और RBI लोन इसको देगा, लेकिन एक रेट पे देगा जिसको हम बोलेंगे Repo rate. और एसबीआई RBI के पास क्या रखेगा, अपने government bond, government security g-sec. और RBI, एसबीआई RBI से वादा क्या करेगा कि जब मैं आपको ये लोन का टाइम पीरियड खत्म हो जाएगा और मैं आऊंगा और ये government securities दोबारा रीपर्चेज करूंगा और आपको इंटरेस्ट के साथ आपका पैसा वापस कर दूंगा। समझ आई बात या नहीं? This is called repo rate. Repo मतलब होता है रीपर्चेज, रीपर्चेज मतलब दोबारा खरीद लूंगा। तो एसबीआई ने बॉन्ड रखे अपने, ये प्रॉमिस करते हुए कि as a collateral, as a security आप इस बॉन्ड को रख लीजिए और मुझको लोन अभी दे दीजिए, मैं वापस आके इस बॉन्ड को दोबारा परचेज कर लूंगा और आपके दोबारा परचेज कर लूंगा, यानी मैं दोबारा ले लूंगा उसको और जितना भी आपका इंटरेस्ट के साथ प्रिंसिपल अमाउंट है सारा वापस करके चला जाऊंगा।
इसे बोलते हैं रिवर्स रेप, इसे बोलते हैं Repo rate. अगर ये Repo rate है तो Reverse Repo rate क्या है सर? Just opposite. मान लीजिए एसबीआई के पास बहुत ढेर सारा कैश अमाउंट है, डिपॉजिट बहुत ढेर सारा ढेर सारा आ गया है, बहुत ढेर सारा डिपॉजिट है और इतने लोन लोग डिमांड नहीं कर रहे हैं, तो इसके पास कुछ पैसा पड़ा होगा RBI एसबीआई के पास, मान लीजिए कुछ रुपए पड़ा, टेन थाउजेंड करोड़ रुपीस आइडियल पड़ा है, कोई उसका काम नहीं क्योंकि लोन कोई मांग नहीं रहा है, लेकिन इस दस हजार करोड़ रुपए पे क्या इंटरेस्ट रेट तो पे करना है डिपॉजिटर को, ये जो कैश दे के गए हैं उनको तो पे करना है, तो एसबीआई को ऐसे तो घाटा हो जाएगा। तो एसबीआई क्या करेगा, RBI के पास जाएगा और कहेगा कि ये दस हजार रुपए का लोन मैं आपको देना चाहता हूं, आप ये दस हजार रुपए रख लीजिए और इतने के बदले मुझे government securities दे दीजिए। और एक टाइम पीरियड के बाद यानी शॉर्ट टर्म के बाद सात, चौदह, अट्ठाईस, छप्पन दिन के बाद, जिस दिन भी मान लीजिए अट्ठाईस दिन की बात हो रही है, तो अट्ठाईस दिनों बाद एसबीआई क्या करेगा, कहेगा कि मैं वापस आऊंगा और अपने दस हजार करोड़ रुपए वापस लूंगा इंटरेस्ट रेट के साथ, क्योंकि मैंने आपको एक तरह का लोन दिया है और जो वो इंटरेस्ट रेट होगा वो होगा Reverse Repo rate. उस इंटरेस्ट रेट पे मैं आपका जो ये अमाउंट है वापस ले लूंगा उसके साथ और आपकी government सिक्योरिटी आपको वापस कर दूंगा। Just opposite. Repo में क्या था, एसबीआई लोन ले रहा था, इसको ऐसे समझिए RBI लोन ले रहा है, RBI दस हजार रुपए का लोन ले रहा है, कितने इंटरेस्ट रेट पे, Reverse Repo rate पे, और ये कह रहा है एसबीआई को बॉन्ड देते समय कि मैं दोबारा इनको रीपर्चेज कर लूंगा। तो बॉन्ड एज अ कोलेटरल यानी एज अ सिक्योरिटी दे रहे हैं एक दूसरे को। मेन बात क्या है, Reverse Repo rate और ये जो लोन, तो एसबीआई को जब लोन देता है RBI तो Repo rate पे देता है, और RBI जब लोन लेता है एसबीआई से तो Reverse Repo rate पे लेता है। ठीक है, तो अगर Repo rate की बात करें तो RBI ये है, बैंक ये है, तो बैंक को लोन चाहिए तो लिक्विडिटी कैश यहां से यहां जाएगा, Repo rate पे वापस करना पड़ेगा जो कि बैंक को, और बैंक यहां से government securities RBI के पास रख देगी और कहेगी कि इतने टाइम पीरियड बाद, जितने बाद लोन खत्म होगा, मैं आके आपकी government securities दोबारा रीपर्चेज कर लूंगा। इसे बोलते हैं Repo rate. तो Repo rate से कैसे हम कंट्रोल करेंगे लिक्विडिटी मार्केट में, कैसे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करेंगे, ये समझते हैं। मान लीजिए अभी Repo rate है फोर परसेंट, सौ रुपए का लोन बैंकों को चाहिए तो फोर परसेंट है तो एक सौ चार रुपए वापस करना पड़ेगा, है ना, बैंक को एक सौ चार रुपए वापस करना पड़ेगा। ये उल्टा बना दिया क्या मैंने? हाँ, तो सौ रुपए का लोन दिया RBI ने बैंक को, और बैंक को कितना वापस करना पड़ेगा, एक सौ चार रुपए। अभी इतना समझिए, अगर Repo rate बढ़ा दिया जाए, फोर परसेंट की जगह Repo rate कर दिया जाए थर्टी परसेंट।
यानी बैंकों को RBI से 30% में लोन मिलेगा, तो बैंक क्या करेंगे, लोगों को और ज्यादा में लोन देंगे, तभी तो वो 4 रुपए नहीं तो घाटे में रह जाएगा ना। तो बैंक क्या करेगा, यहाँ पे जो पीपल होंगे उनको 40% में लोन देगा, तभी तो बैंक कमाकर उसका फिर कुछ परसेंट बैंक RBI को वापस कर पाएगा। समझ रहे हैं इस बात को? तो बैंकों ने लोन लिया अपने घर में रखने के लिए नहीं, लोगों को एक्सटेंड करने के लिए। तो जब बैंकों को RBI से लोन ज्यादा महंगे में मिलेगा तो बैंक ज्यादा महंगे में लोगों को देगा, ज्यादा महंगे में देगा तो लोग डिमांड ही नहीं करेंगे कि भैया हमको अभी इस समय नहीं लेना है, जब लोन का इंटरेस्ट रेट कम हो जाएगा, जब लोन का इंटरेस्ट रेट 10-11 रहेगा तो हम आके ले लेंगे। तो लोग डिमांड कम करेंगे लोन्स की, लोन्स की डिमांड कम होगी तो लोगों के हाथ में पैसे कम होंगे, पैसे कम होंगे तो डिमांड कम करेंगे, डिमांड कम करेंगे तो प्राइस ऑटोमेटिकली कम हो जाएंगे। तो Repo rate अगर बढ़ा दें तो इन्फ्लेशन को कम किया जा, किया जा सकता है, करेक्ट और not? Same अगर सोचे Reverse Repo Rate के केस में, तो Reverse Repo Rate के केस में क्या करें, जस्ट अपोजिट कर दें, है ना। समझ आई बात या नहीं आई कि दोबारा पूरा समझाऊं? अगर नहीं आई तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। Repo rate में क्या कीजिए आप, अगर Repo Rate को बढ़ा देंगे 4 से 8% कर दीजिए, तो बैंक जो लोन पहले 4% पे RBI से अगर Repo Rate में मिल रहा था तो बैंक क्या कर रहे थे, लोगों को 8% में दे रहे थे। अब वही लोन बैंकों को RBI से 8% Repo Rate पे मिल रहा है, तो बैंक 16% में देंगे लोगों को। लोग ज्यादा मोटिवेटेड ही नहीं होंगे ऐसा लोन लेने के लिए जिसका इंटरेस्ट रेट उनको ज्यादा देना पड़े। तो डिमांड कम करेंगे तो हाथ में पैसे कम होंगे तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगा। क्वांटिटेटिव टूल समझ में आ रहे हैं, Repo Rate and Reverse Repo Rate समझ आ रहा है? देखिए Repo Rate क्या एग्जांपल समझिए, RBI ने बैंक को इतना छोटे में दिया यानी 4% में दिया, बैंकों को, बैंकों ने लोगों को 40% में दे दिया, तो लोग ये बम लेंगे ही नहीं, फट जाएंगे, वरना पब्लिक <laughs> इतना वापस ही नहीं कर पाएगी, है ना। तो डिमांड कम करेगी तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगा। Reverse Repo Rate में देखिए, बैंकों ने RBI को दे दिया सारा लड्डू, यानी सारा कैश अपना दे दिया, तो बैंकों के पास कम कैश बचा लोगों को देने के लिए। जब लोगों को देने के लिए कम कैश बचा तो लोग के पास हाथ में कम कैश आएगा, कम कैश आएगा तो कम डिमांड करेंगे तो इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाएगा। इसे बोलते हैं Reverse Repo. कार्टून सही लग रहे हैं आपको? इससे समझ लीजिए आप। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया तो कमर्शियल बैंक है, more deposit from banks lesser cash to lend. अगर कमर्शियल बैंक ज्यादा अपना deposit reserve bank of India को दे देंगे तो उनके पास कम बचेगा। क्यों ज्यादा दे देंगे? क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ, अ, RBI ने क्या किया, अपना Reverse Repo Rate बढ़ा दिया कि RBI कह रहा है कि मुझको अगर ज्यादा तुम लोग लोन दोगे तो मैं उसमें 10-11% का तुम्हें इंटरेस्ट रेट दूंगा।
हाइपोथेटिकली तो रिवर्स रेट मान लीजिए, Reverse Repo rate है ग्यारह परसेंट, तो कमर्शियल बैंक चाहेगा कि सारा लोन हम RBI को एक्सटेंड कर दें, तो यहाँ पर लोगों को देने के लिए कम बचेगा, कम बचेगा तो कम लोन देंगे लोगों के पास, तो हाथ में पैसे कम होंगे तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगा। अगर Repo rate के केस में बात, बात करें तो अगर Repo rate कमर्शियल बैंक जो RBI लोगों कमर्शियल बैंक को ज्यादा इंटरेस्ट रेट में दे दे, यानी जो Repo rate आठ परसेंट में दे दे, तो कमर्शियल बैंक को बॉरोवर्स को सोलह परसेंट में देना पड़ेगा, तो लोग लेंगे ही नहीं, इतना महँगा लोन कौन लेगा, तो लोग लेंगे नहीं तो हाथ में पैसे कम होंगे तो डिमांड कम हो जाएगी, तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगा। तो समझ रहे हैं क्रेडिट कंट्रोल करके बैंकों की RBI कैसे इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर रहा है, अपनी monetary policy को कैसे इंप्लीमेंट कर रहा है, ये समझ रहे हैं आप इस बात को। Reverse repo rate and repo rate are clear, okay. तो open market operation क्या होते हैं सर? Open market operation केवल यही है, reverse repo rate and repo rate, बस ये RBI इनिशिएट करता है। पहले Repo rate और Reverse Repo rate के केस में बैंक इनिशिएट करते थे वो प्रोसेस, लेकिन open market operation में क्या होगा, RBI इनिशिएट करेगा। तो RBI एक दुकान लगा के बैठ जाएगा अपनी और कहेगा कि आइए आइए बॉन्ड खरीदिए, बॉन्ड बेचिए। तो अगर इकोनॉमी को किक स्टार्ट करना है तो सेंट्रल बैंक क्या करेगा, लोगों को खूब पैसा देगा, यानी अगर डिफ्लेशन है तो खूब पैसा देगा लोगों को और बॉन्ड खरीदेगा खूब ढेर सारे। अब बॉस ने अगर अपने एम्प्लॉय से कहा कि हमको बॉन्ड अपने वापस कीजिए, हम आपको कैश देना चाह रहे हैं, तो एसबीआई एचडीएफसी मना तो करेंगे नहीं, उसको देना पड़ेगा, बॉस है वो, रेगुलेटर है, रेगुलेटर की बात तो माननी पड़ेगी। तो सेंट्रल बैंक ने कमर्शियल बैंक को खूब ढेर सारा पैसा दिया और बॉन्ड खरीद लिए, तो कमर्शियल बैंक के पास खूब ढेर सारा पैसा आ गया, तो खूब ढेर सारा लेंड करेंगे इंडिविजुअल्स को एंड कंपनीज को। जब लोगों के हाथ में पैसे ज्यादा होंगे तो इन्फ्लेशन बढ़ने लगेगा। तो अगर इकोनॉमी स्लो डाउन में है तो इन्फ्लेशन को बढ़ा सकती है RBI, और open market operation करके क्या कर सकती है, अगर इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा बढ़ रहा है तो बॉन्ड को अपने बेच सकती है कमर्शियल बैंक को, और कमर्शियल बैंक से पैसे ले लेगी। तो कमर्शियल बैंक से जब पैसे ले लेगी बॉन्ड देकर, तो कमर्शियल बैंक के पास कम पैसे बचेंगे, तो वो कम पैसे बचेंगे तो कम लेंड कर पाएगी, कम लेंड कर पाएगी तो हायर इंटरेस्ट रेट पे लेंड करेगी, और लोगों के हाथ में कम पैसे होंगे तो लोग डिमांड कम करेंगे, इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाएगा। Open market operation का मतलब है बॉन्ड लेके बैठ जाएगा और कैश लेके बैठ जाएगा RBI, कि बैंकों कहेगा आइए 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 और अपने बॉन्ड, लिक्विडिटी मुझे कम करनी है, इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा हो गया है, लिक्विडिटी कम करनी है, तो बैंकों से पैसे खींचने हैं उसको RBI को, तो RBI अपने बॉन्ड बेचेगा, ला कहेगा लाओ पैसे दो पैसे दो पैसे दो, तो सारे पैसे ले लेगा ज्यादातर और बॉन्ड दे देगा। तो बैंकों के पास कम पैसे बचेंगे तो बैंक कम लेंड कर पाएँगे, तो लोगों के पास लिक्विडिटी कम होगी तो डिमांड कम कर पाएँगे, तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगा। Open market operation का मतलब है ये मार्केट जो सजा के बैठा है RBI, ये RBI ने इनिशिएट किया है, तो repo rate and reverse repo rate से ही खेल होगा। तो RBI सब सेंट्रल बैंक bonds देगा अपने और कैश लेगा, तो यही करेगा। तो बॉन्ड दे के कैश ले रहा है, यानी RBI लोन ले रहा है ना, तो Reverse Repo rate पे लोन ले रहा है और ये Repo rate हो गया।
समझ आ रही नहीं आ रही सारी चीजें? तो open market operation clear है या नहीं? Repo rate and reverse repo rate and open market operation. एक चीज समझिए आप, तो जो bank rate था वो लॉन्ग टर्म के लिए था, करेक्ट और नॉट? जो Repo rate है एंड Reverse Repo Rate है ये शॉर्ट टर्म के लिए है। अगर यही चीज जो Repo Rate और Reverse Repo Rate में हो रही थी, अगर वो RBI इनिशिएट करे तो उसे बोलते हैं open market operation. ठीक है, इतना क्लियर है? इतना क्लियर है तो एक चीज और पढ़ लेते हैं, marginal standing facility MSF, ये बच गया था, लिख लीजिए। It is a facility under which a scheduled commercial bank can borrow additional amount of overnight money from RBI by dipping into their SLR portfolio up to limit 2% of NDTL at a penalty rate of interest currently 0.25% extra to the repo rate. तो marginal standing facility का रेट है repo rate plus 0.25%। अब ये कह क्या रहा है ये समझते हैं। तो हमने समझा था कि अगर लॉन्ग टर्म के लिए लोन लेना है बैंकों को तो bank rate पे ले सकता है, शॉर्ट टर्म के लिए लेना है तो Repo rate पे ले सकता है। लेकिन अगर किसी बैंक को कुछ घंटे के लिए लोन चाहिए, मान लीजिए 4 घंटे या मैक्सिमम 24 घंटे, मैक्सिमम, मैक्सिमम 24 आवर्स के लिए लोन चाहिए, तो बैंकों को लोन RBI देगा, मैक्सिमम 24 आवर्स के लिए चाहिए तो भी देगा, लेकिन एक इंटरेस्ट रेट ज्यादा चार्ज करेगा। अगर Repo rate पे पहले दे रहा था तो अब Repo rate 0.25% पे देगा, क्योंकि वो कम समय के लिए दे रहा है, तो इसलिए पेनल्टी भी लगाएगा 0.25% की। तो Repo rate का वही है कि बैंक लोन ले रहे हैं RBI से, लेकिन कुछ टर्म कुछ दिन के लिए ले रहे हैं, 7, 14, 28, 56। लेकिन अगर 24 घंटे के अंदर के लिए चाहिए या 24 घंटे के लिए चाहिए किसी बैंक को लोन, तो RBI थोड़ा ज्यादा इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगा, आरआर प्लस 0.5%, 0.25%। इसे बोलते हैं marginal standing facility. तो लिक्विडिटी अगर बढ़ानी है कमर्शियल बैंक्स में, तो कमर्शियल बैंक क्या करेंगे, अपना लोन लेंगे RBI से कुछ घंटों के लिए, 24 घंटे के लिए ले रहे हैं तो MSF पे लेंगे, अगर 7, 14, 28, 56 शॉर्ट टर्म के लिए ले रहे हैं तो Repo rate पे लेंगे, और अगर bank rate लॉन्ग टर्म के लिए ले रहे हैं तो bank rate पे लेंगे। तो marginal standing facility क्लियर है या नहीं? तो additional amount for overnight, overnight मतलब कुछ घंटों के लिए, एक घंटे मतलब 24 घंटे maximum, from RBI by dipping into their SLR portfolio. तो ऐसा नहीं है कि कितना भी अमाउंट ले सकते हैं, जितना भी एनडीटीएल है, यानी अगर 100 रुपए एनडीटीएल है तो केवल 2 रुपए तक का ही ओवरनाइट लोन ले सकते हैं RBI से। तो एक लिमिट है, उस लिमिट के अंदर ही लोन ले सकते हैं। और इसमें कोलेट्रल का यूज कर सकते हैं जो government securities हैं, और जो SLR में government securities रखी हैं उसका भी यूज कर सकते हैं। तो यहां पर ये चीज नोट डाउन कीजिएगा।
तो सर MSF क्या प्रोवाइड कर रहा है? It's a safety valve against the anticipatory liquidity shock to the banking system. Current MSF है 4.25%। क्यों? क्योंकि Repo rate कितना है 4, तो 4 प्लस 0.25 तो 4.25% है MSF। क्लियर और नॉट? एक चीज समझिए हम यहां पर जल्दी से देखिए, Repo rate है कनेक्टेड MSF से, तो MSF कैसे कनेक्टेड है? Repo rate प्लस 0.25, और MSF कनेक्टेड है bank rate से, तो bank rate जितना भी होगा MSF के बराबर होगा। अगर Repo rate में 4% है तो MSF कितना होगा? 4.25%, और bank rate भी कितना होगा? 4.25%। अगर Repo rate में चेंज करेंगे, Repo rate को 8% कर दिया तो MSF ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा 8.25% और bank rate ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा 8.2%, क्योंकि ये दोनों बराबर होते हैं। ठीक है, तो Repo rate को चेंज करके ही RBI क्या कर सकता है, सब चीज कंट्रोल कर सकता है, सारे क्वांटिटेटिव मेथड। और इस समय Reverse Repo rate क्या चल रहा है? 3.35, यह है Reverse Repo rate. इतनी चीजें क्लियर हुई या नहीं? Marginal standing facility क्लियर है या नहीं? तो अगर ओवरनाइट मनी चाहिए तो marginal standing facility, कुछ दिन के लिए चाहिए 7 14 28 56 तो repo rate, reverse repo rate, और अगर कुछ साल के लिए चाहिए, एक साल से ऊपर के लिए चाहिए आपको, लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए तो bank rate. क्लियर हुआ या नहीं? और ये सारे यूज करके कैसे RBI इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर सकता है, कैसे monetary policy को इंप्लीमेंट कर सकता है, ये समझ आया नहीं है। एक बचा है liquidity adjustment facility, ये भी देख लीजिए आप। लिक्विडिटी लिख लीजिए, liquidity adjustment facility, ये क्या होती है? देखिए लिक्विडिटी, लिक्विडिटी को एडजस्ट करना है। मान लीजिए आपने खूब ढेर सारा एक्सपोर्ट किया, तो हमारा खूब ढेर सारा एक्सपोर्ट हुआ तो डॉलर हमारे घर में आएगा, इंडिया में डॉलर आएगा, और डॉलर को एज इट इज तो यूज नहीं कर सकते, तो बैंक के पास ये जो एक्सपोर्टर होंगे वो डॉलर लेके जाएंगे और रुपए में कन्वर्ट करके लेके आएंगे, और जैसे ही रुपए लेकर आएंगे तो इकोनॉमी में रुपए बढ़ेगा, यानी कैश बढ़ेगा, लिक्विडिटी बढ़ेगा, तो लोगों के हाथ में रुपए ज्यादा होंगे तो ज्यादा डिमांड करेंगे तो प्राइस बढ़ने लगेंगे, तो इन्फ्लेशन बढ़ने लगेगा। तो RBI जब इन्फ्लेशन ऐसे बढ़ के जो ये लिक्विडिटी बढ़ी है इसको एब्जॉर्ब करेगा, इस लिक्विडिटी को एब्जॉर्ब करेगा RBI जो कि एक्सपोर्ट से क्रिएट हुए हैं, तब जो इंस्ट्रूमेंट का यूज करेगा उसे बोलते हैं liquidity adjustment facility. तो LAF क्या है? LAF for export, तो एक्सपोर्ट की वजह से हमारे घर में लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, उसको कंट्रोल करना है, उसकी वजह से इन्फ्लेशन कंट्रोल करना है, तो LAF liquidity adjustment facility का यूज कीजिए। तो सारी चीज़ें क्लियर हुई या नहीं हुई आपको? Bank rate क्वांटिटेटिव मेथड में bank rate क्लियर हुआ। ये देखिए पॉलिसी Repo rate है अभी चार परसेंट, ये RBI की वेबसाइट से लेकर आए हम। Reverse repo rate है three point three five percent, marginal standing facility four point two five and bank rate भी four point two five, C R R है तीन परसेंट, SLR है एटीन परसेंट। क्लियर और नॉट? और ये कैसे इनको कंट्रोल करके RBI अपनी monetary policy को इंप्लीमेंट करेगा, ये क्लियर है या नहीं? कुछ नहीं, बस लोगों के हाथ में पैसे ज़्यादा हो रहे हैं कम हो रहे हैं, बस उस चीज़ को देखना है, क्योंकि लोगों के द्वारा जो डिमांड की जाएगी वो डिपेंड करेगा उनके पास कितनी लिक्विडिटी है। अगर उनके हाथ में लिक्विडिटी कम है तो डिमांड कम करेंगे, लिक्विडिटी ज़्यादा है तो ज़्यादा डिमांड करेंगे। तो कुछ भी करके कैसे भी करके लिक्विडिटी उनके हाथ से खींच लीजिए, लोगों के हाथ से। लोगों के हाथ से लिक्विडिटी खींचनी है तो कमर्शियल बैंक की लेंड करने की कैपेसिटी को कम कर दीजिए। कम कैसे कर सकते हैं? Bank rate बढ़ा दीजिए, Repo rate बढ़ा दीजिए। समझ रहे हैं नहीं? ठीक है। तो आज हमने क्वांटिटेटिव मेथड पढ़े हैं। कल की अगली अगले क्लास में हम लेक्चर नंबर थ्री में पढ़ेंगे क्वालिटेटिव मेथड, और उसमें पूरा कवर करेंगे जितने भी क्वालिटेटिव टूल्स हैं। तो आज की क्लास आपको कैसी लगी हमको जरूर बताइएगा। ये मेरा चैनल है hope Tushant yadav, इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बहुत मेहनत करते हैं हम आपके लिए, पीडीएफ पूरी तैयार करते हैं, पूरी तरह से अच्छी तरह से एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करते हैं। अगर वीडियोस आपको पसंद आ रही हैं तो लाइक जरूर कीजिएगा। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आइए यहाँ पर आपके जितने भी डाउट्स हैं यहाँ पर भी पूछ सकते हैं, और कमेंट बॉक्स में भी आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। नोटबुक से अपने हैंड रिटन नोट्स जरूर बनाइएगा, नोटबुक में लिखने की पूरी कोशिश कीजिए। जहां पर वीडियो को पॉज करके लिखना है वहां पर लिख लीजिए, समझ लीजिए, कॉन्सेप्ट बिठा लीजिए, फैक्ट्स को लिख लीजिए और अपनी एक स्टडी को कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी बनाइए। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, नमस्ते, जय।